नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sumit kadel और आज मैंने देखी है Adipurush starring Prabhas, Kriti Sanon, Sunny Singh and Devdatt Nage. दोस्तों, इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है भूषण कुमार टी सीरीज ने और डायरेक्ट किया है ओम राउत ने। दोस्तों, जो Adipurush मूवी है इसकी कहानी आप सब जानते हैं, रामायण के ऊपर ये बेस्ड है, तो कहानी के बारे में बात नहीं करूंगा, सीधे मुद्दे पे आता हूं। दोस्तों, Adipurush को बनाया गया है न्यू जनरेशन ऑडियंस के लिए। आज के दौर की जो ऑडियंस है उसको ध्यान में रखते हुए इस फिल्म को बनाया गया है। डायरेक्टर ओम राउत ने काफ़ी क्रिएटिव लिबर्टीज ली है। तो अगर आप तथ्य के हिसाब से, किताब के हिसाब से इस फिल्म को देखने जाएंगे तो कुछ कमियां इसकी कहानी में आपको नजर आएंगी, कुछ एक्स्ट्रा लिबर्टीज ली गई है जो कि तथ्य नहीं है। और जब फिल्म शुरू होती है तो उसमें दिखाया भी गया है कि कुछ कुछ चीज़ें फिक्शनल इस कहानी में इन्होंने डाली है, उसको अगर हटा दे आप तो फिल्म में काफ़ी दम है। इसमें जो Prabhas ने जो काम किया है एज राम is outstanding, और रावण सैफ अली खान ने बहुत ही अच्छे से निभाया है। फिल्म में ऐसे कई सारे मोमेंट्स हैं जिसमें आप देख के तालियां मारेंगे, सीटियां मारेंगे। जैसे श्री राम की जब एंट्री होती है इस फिल्म में, वो सीन बहुत अच्छा है। उसके बाद सीता हरण वाला जो सीन है वो आउटस्टैंडिंग है। जो विजुअल इफेक्ट्स सीता हरण के सीन में आपको देखने मिलेगा, जिसमें वो बड़े चमगादड़ की और जटायु की लड़ाई होती है, वो सीन बहुत भव्य और बहुत ही अच्छा लगता है। जब श्री राम और वानर सेना राम सेतु बनाते हैं, वो सीन बहुत अच्छा है। कई सारे मोनोलॉग्स हैं Prabhas के जिससे आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। फिर क्लाइमैक्स में जो वॉर सीन है, जब, अ, राम जाते हैं लंका में, अ, सीता को बचाने के लिए, जब हनुमान जाते हैं लंका दहन करने के लिए, ऐसे कई सारे इस फिल्म में सीन्स हैं जिसको देख के आपको मज़ा आएगा, जिसको देख के आप तालियां मारोगे, सीटियां मारोगे। बहुत ही अच्छे एलिवेशन सीन्स पूरी फिल्म में आपको नजर आएंगे। फिल्म में एक कमी ये है कि ये थ्री डी में काफ़ी डार्क लगती है, तो काफ़ी आपको अंधेरा लगेगा। तो आप देखने जाओ तो मेरी राय है कि आप टू डी में देखने जाओ तो आपको थोड़ा विजुअली और लाइट ये फिल्म लगेगी, वरना थ्री डी में थोड़ा अंधेरापन इस फिल्म में ज़रूर नज़र आता है। फिल्म के गाने बहुत ज़बरदस्त है, बीजीएम आउटस्टैंडिंग है, खास करके जय श्री राम जब भी स्क्रीन पे आता है आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आपका जो सीना है गर्व से चौड़ा हो जाता है। अ, Kriti Sanon ने ठीक ठाक काम किया है। लक्ष्मण वाज मिसकास्टेड, हनुमान के रोल में देवदत्त नागे अच्छे लग रहे हैं। और ओवरऑल इस फिल्म में कहीं पे आप बोर नहीं होते। तीन घंटे की पिक्चर है लेकिन तीन घंटे जितनी लगती नहीं है। फर्स्ट हाफ इसका ठीक ठाक है, सेकेंड हाफ काफ़ी बेहतर है। लास्ट का जो तीस मिनट है जिसमें पूरा वॉर सीक्वेंस आता है वो बीस से पच्चीस मिनट का सीक्वेंस है, वो इस फिल्म का मेजर हाईलाइट है। वो वॉर देख के आपको मज़ा आ जाएगा, आपको याद आ जाएगी एवेंजर्स की और कई सारी हॉलीवुड फिल्म्स की। दोस्तों, जितना बजट इनके पास था मेकर्स के पास, लगभग चार सौ पाँच सौ करोड़ की ये फिल्म है, जिसमें लगभग सौ डेढ़ सौ करोड़ वीएफएक्स में इन्होंने खर्च किया होगा, तो उस हिसाब से विजुअल इफेक्ट्स काफ़ी बेहतर है। हाँ, कुछ कुछ जगह पे आपको देख के मज़ा नहीं आएगा, कुछ कुछ जगह पे कमियां है जो कि स्क्रीन पे दिखती है, लेकिन कई पोर्शंस में इसका जो वीएफएक्स है वो बहुत लेविश लगता है, फिल्म बहुत भव्य लगती है, खास करके लास्ट के आधे घंटे में।
थ्रू आउट फिल्म में रामायण को उसकी फुल ग्लोरी में और पवित्रता के साथ में कहने की कोशिश की गई है, कुछ क्रिएटिव लिबर्टीज के साथ में, जो कि शायद ऑडियंस को अच्छा नहीं लगे। कुछ कुछ फैक्ट्स के साथ, कुछ कुछ तथ्यों के साथ थोड़ा क्रिएटिव लिबर्टी लिया है इनके डायरेक्टर ने, लेकिन वो अगर आप इसको एज अ फिल्म के तौर पर देखोगे तो जो बेसिक कहानी है रामायण की वो इंटैक्ट है, उसमें कोई भी छेड़छाड़ी नहीं की गई है। रावण के रोल में सैफ अली खान आउटस्टैंडिंग लगे हैं। जो उनकी हेयर स्टाइल है वो और अच्छी हो सकती थी, लेकिन overall as Ravan he looks ultra menacing and बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुल, खास करके क्लाइमैक्स के वॉर सीन्स में। Prabhas as Shri Ram is phenomenal. उनका जो कद काठी है, उनकी जो आवाज़ है, खास करके शरद केलकर की वॉइस देख के मज़ा आ जाता है और उन्होंने बहुत ही अच्छे से इस किरदार को निभाया है। जो मच रिक्वायर्ड इंटेंसिटी और कामनेस है, उसका जो ब्लेंड है वो काफ़ी अच्छे से इन्होंने अपने किरदार में लाया है। तो Prabhas को देख के आप एज श्री राम डिसअपॉइंट नहीं होंगे। तो दोस्तों ओवरऑल Adipurush एक अच्छी फिल्म है। मैं नहीं कहूँगा कि बहुत ग्रेट फिल्म है, ना कि ये खराब फिल्म है। ये आप एक बार देख सकते हैं सिनेमाघरों में, इसके भव्यता के लिए, लेविशनेस के लिए, एक्शन सीन्स के लिए और श्री राम की कहानी के लिए। मैं देता हूँ इस फिल्म को 3.5 स्टार्स। आपको ये फिल्म कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Signing off Sumit Kadel, thank you.